दोस्तों, अगर आपका पोर्टफोलियो साइज 10 लाख से बड़ा है तो मुझे सिर्फ 15 सेकंड दीजिए, अदरवाइज आप स्किप करके TATA Motors की वीडियो पे जा सकते हैं। अगर आपका स्टॉक मार्केट में लर्निंग ऑब्जेक्टिव है और आप रेगुलर इनकम करना चाहते हैं Day Trading कर कर, तो आपको थोड़ी प्रोफेशनल हेल्प की चाहिए जरूरत होगी, जिसके लिए हमने कस्टमाइज प्रोग्राम डिजाइन किया है जो हम आपको बता रहे हैं। दस हजार रुपए की फीस पर आपको 15 दिन का कोर्स कराएंगे। पहले दिन फुल डे वर्कशॉप जिसमें थ्योरेटिकल व्यू बताया जाएगा और फिर 14 डेज के लिए आपको कंटिन्यूअसली डेली लाइव फीड के बारे में समझाया जाएगा, डेडिकेटेड वीडियो दिखाए जाएंगे ताकि आप चीजों को समझ पाएं और आगे अपना ट्रेड खुद से भी कर सके। अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। आइए चलकर हम बात करते हैं TATA Motors की। है क्यों गिर रहा है? एम पैटर्न फॉर्म हो चुका है, ये क्या खतरे की घंटी है TATA Motors के लिए? अगर होगा तो क्या होने चाहिए सपोर्ट लेवल जहां पर इसको खरीदना चाहिए? आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। देखिए, ओवरऑल मार्केट थोड़ा नीचे गिरा हुआ है बॉन्ड यील्ड की वजह से। बॉन्ड यील्ड इंडिया में 6.4% और यूएस की बॉन्ड यील्ड भी थोड़ी खराब चल रही है वहां पर, तो उसके हिसाब से पैसा जो है इक्विटी से बाहर निकल के जा रहा है। गोल्डमैन सैक्स की लेटेस्ट रिपोर्ट है, 20% डाउन साइड देख रहे हैं TATA Motors में, जो कह रहे हैं कि यहां पर ओवरशूट हो गया फंडामेंटल वैल्यूएशन के रेफरेंस में, हायर रेंज में चला गया वैल्यूएशन की, इसलिए इसका target Price 241 कर दिया है उन्होंने कि अभी नीचे गिरकर 241 के भाव तक आएगा। हम टेक्निकल एनालिसिस करके बताएंगे हमारा व्यू क्या बन रहा है और फिर बताएंगे कि आपको करना क्या होगा, किस लेवल पर खरीदना होगा। देखिए, उनकी नई एसयूवी सेगमेंट जो उन्होंने लॉन्च की है वो काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम दे रही है और उनकी कार सेल्स जो है इंक्रीज हो रही है, बट कमर्शियल व्हीकल में अभी भी वहां पर प्रॉब्लम है और इन्होंने जो प्रीमियम कार जेएलआर का एम रखा है 6 से 8% का, वो उनके लिए अच्छा रेंज रोवर के साथ में 12% के आसपास अच्छी ग्रोथ दृष्टि से उसको दिखाई देने के काम करेगा। पर यहां पर अगर हम बात करें कि मार्केट में क्या हो सकती है आगे यहां पर लॉन्च की स्ट्रेटजी, तो TATA Motors ने जो ईवी लॉन्च की है वो उनके लिए बहुत बढ़िया फ्रूटफुल हो रही है। नेक्सन, तो नेक्सस के साथ में इनकी बहुत बढ़िया पकड़ बन रही है मार्केट पर, पर मार्केट ओवरऑल नेगेटिव जा रहा है। अगर आज सेंसेक्स की बात करें, आज फिर से 49,200 से गिरकर अभी 48,600 के आसपास चल रहा है, तो यहां से काफी अच्छी गिरावट आने की उम्मीद चल लग रही है मार्केट में। अगर TATA Motors की बात करें तो देखिए, TATA Motors ने भी आज वही नेगेटिव रुख है, 295 से शुरू किया और यहां पर 280 के आसपास का लो गया और 287 पर अभी यहां पर ट्रेड कर रहा है, शायद थोड़ा सा बाउंस बैक की कोशिश कर रहा है इंट्राडे के बेसिस पर। अगर बुलिंजर बैंड के बेसिस पर देखें तो बैंड के हिसाब से काफी नैरो रेंज में काम कर रहा है अभी, अभी और एक्सपेंड हो सकता है बैंड, और अगर बाउंस बैक भी करा तो 315 से 318 की रेंज एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह से इस पे काम करेगी यहां पर।
यही चीज अगर हम कुछ और पैरामीटर स्टडी करें इसके लिए तो देखिए जब इसने ऊंचाई शुरू की है अपनी, तो जहां से ऊंचाई की है वहां से आपको अगर फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट निकालें तो ये रीसेंट हाई और लो को अगर निकालेंगे तो ये अभी एक क्रिटिकल जंक्शन है। 280 का लेवल अगर इसने संभाल के रखा तो एक अच्छा लॉन्ग टर्म के लिए ऊपर की तरफ को जाने का तैयार रहेगा। अगर 280 लेवल टूटा क्लोजिंग बेसिस पर तो फिर उसका नेक्स्ट सपोर्ट जो रहेगा 240 के आसपास रहेगा। इस बात का ध्यान रखिए कि ये एक साइकोलॉजिकल गेम है, अगर एक बार साइकिल टूटता है तो फिर नीचे की तरफ है। यहां पर अगर हम सुपर ट्रेंड की बात करें तो सुपर ट्रेंड ने तो नीचे को सिग्नल दिया ही हुआ है, और वहीं पर अगर आरएसआई को भी लगाएं तो जो आरएसआई का पैटर्न बन रहा है वो भी फॉलिंग डाउन चैनल बन रहा है, जिसकी वजह से मार्केट ने अभी इसको नीचे की तरफ को पनिश करना शुरू कर दिया है यहां पर। तो ये हमारे हिसाब से अभी शॉर्ट टर्म के लिए करेक्शन मोड में है। क्या इसको खरीदना चाहिए? नहीं। जो दो सपोर्ट लेवल बताए हैं उनके बीच में स्टैगर्ड मैनर में ट्रायंगल पैटर्न में आपको खरीदना है। चैनल का फाइव एफ फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। हमारा व्यू बहुत बुलिश है Tata Motors में और हमारा target आने वाले दो साल के अंदर इसका साढ़े चार सौ रुपए का है। आप चाहें तो इसको राइट लेवल पर बाय करके होल्ड रख सकते हैं, ये मल्टीबैगर स्टॉक की तरह से काम करेगा। बिल ड्रॉप कीजिए। चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत। बाय।